नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अर्पित और एक बार फिर से आपका स्वागत है। जहां एक तरफ पियरका चाचा के नाम से मशहूर ओम प्रकाश राजभर एड़ी चोटी का जोर लगाए हुए हैं मंत्री पद पाने के लिए, वहीं दूसरी तरफ लग रहा है कि उनके सहयोगी दारा सिंह चौहान इस मामले में बाजी मार ले गए हैं। वजह यह है कि दारा सिंह चौहान को भारतीय जनता पार्टी ने एमएलसी प्रत्याशी के रूप में चुना है और ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि ये चुनाव जीतने के बाद जब वो एमएलसी बन जाएंगे तो उन्हें मंत्रिपरिषद में भी शामिल किया जा सकता है लोकसभा चुनाव से पहले। दारा सिंह चौहान इसके पहले भी मंत्रिमंडल में थे, वो मंत्री थे योगी आदित्यनाथ के पिछले कार्यकाल में, लेकिन 2022 के चुनाव के ठीक पहले विधानसभा के उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर वापस अखिलेश यादव के साथ चले गए। शायद उन्हें उम्मीद थी कि इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की हार हो जाएगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और भारतीय जनता पार्टी तो जीत गई, लेकिन दारा सिंह चौहान जो कि घोसी से चुनाव लड़ा था, उन्होंने घोसी विधानसभा सीट से चुनाव लड़ा था, वो काफ़ी सफलता से वे यहाँ से जीत गए। जीत तो गए, विधायक भी बन गए, लेकिन सत्ता से दूर रहना शायद उन्हें रास नहीं आया और इसी वजह से उन्होंने वापस इस्तीफा दे दिया अपने विधायक के पद से और समाजवादी पार्टी भी छोड़ के वापस भारतीय जनता पार्टी के पास वो आ गए हैं। जब उन्होंने इस्तीफा दिया तो दोबारा उपचुनाव हुए और उपचुनाव में <laughs> भारतीय जनता पार्टी ने अपना पूरा जोर लगा दिया इन्हें जिताने के लिए। यहाँ तक कि इनके सहयोगी ओम प्रकाश राजभर और खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बहुत सारी रैलियां करी दारा सिंह चौहान के समर्थन में, लेकिन इसके बावजूद घोसी से दारा सिंह चौहान चुनाव हार गए। तब से ये और इनके साथी ओम प्रकाश राजभर दोनों लोग प्रयास में थे कि किसी तरह से मंत्री पद पाया जाए। कुछ ही दिनों पहले ओम प्रकाश राजभर और दारा सिंह चौहान की अमित शाह से दिल्ली में मुलाकात भी हुई थी। उसके बाद से ही ये कयास लगाए जा रहे थे कि जल्दी ही इन लोगों को कोई पद मिल सकता है। ओम प्रकाश राजभर तो अभी भी इंतज़ार ही कर रहे हैं, लेकिन दारा सिंह चौहान को एमएलसी प्रत्याशी चुन लिया गया है और ऐसा माना जा रहा है कि इसके बाद उन्हें मंत्रिपरिषद में भी शामिल किया जाएगा। अभी तो ये सब कयास है, आगे देखिए होता है क्या। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।